नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9NEWS. बात करेंगे यहाँ पर ram mandir की। जिस तरीके से यहाँ पर ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा की लगातार तैयारियां हो रही है, 22 जनवरी को यहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा होनी है, जिसके लिए भारतीय जनता पार्टी बढ़ चढ़कर इसका प्रमोशन करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर संदेश लगातार दिया जा रहा है और यहाँ पर संदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी दे रहे हैं और अब उसी संदेश को लगातार भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री भी यहाँ पर अपने अपने राज्यों में जनता को देते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ सफाई अभियान की बात की थी कि अपने आसपास मंदिरों में आप साफ सफाई अभियान शुरू करें और वह खुद भी यहाँ 11 दिन का अनुष्ठान कर रहे हैं। 22 तारीख के लिए लगातार बीजेपी यहाँ पर तैयारियां कर रही हैं और अब बीजेपी के सीएम भी इसी तैयारी में नजर आ रहे हैं और सीएम भजन लाल ने भी राज्य के लोगों के लिए एक बड़ी यहाँ पर घोषणा की है। उन्होंने कहा कि यहाँ पर सभी लोग यहाँ पर मंदिरों की साफ सफाई के अभियान का ख्याल रखेंगे। 22 तारीख को यहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है और यहाँ पर कहा जा रहा है कि आम जनता तक ये मैसेज लगातार पहुंचाया जा रहा है, यानी पूरी तरीके से ram mandir के मामले पर यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर जनता को साध रही है और यही आरोप यहाँ पर कांग्रेस लगा रही है, बाकी अन्य दल लगा रहे हैं और इसलिए यहाँ पर बाकी अन्य दल इस प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जा रहे। कांग्रेस ने यहाँ पर मना किया है, यहाँ पर सपा ने मना किया है, बीएसपी ने मना किया है और भी बाकी अन्य पार्टियों ने यहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा में जाने से मना कर दिया है। लेकिन लगातार बीजेपी अगर यहाँ पर विपक्ष नहीं आ रहा तो भी इसको एक राजनीतिक मुद्दा बनाकर लगातार जनता के बीच यहाँ पर उतर रहे हैं और ऐसे में राजस्थान में भी इस चीज़ की घोषणा हो चुकी है। हालांकि यहाँ पर जो बीजेपी के मुख्यमंत्री हैं वो इस समारोह में नहीं आएंगे, क्योंकि आ, कहा जा रहा है कि यहाँ पर बीजेपी ने अपने ही मुख्यमंत्रियों को निमंत्रण नहीं भेजा है। मोहन यादव ने भी ये बात कही और यहाँ पर देखा जाए तो सीएम भजन लाल भी यही बात कहते हुए नजर आए। तो ऐसे में 22 जनवरी को वो अपने आसपास के मंदिरों में जो है पूजा अर्चना करेंगे और प्रभु श्री राम को याद करेंगे, उनकी आरती उतारेंगे और बाकी जो भी यहाँ पर नियम होंगे उन सबको फॉलो करते हुए नजर आएंगे और यही संदेश वो जनता को भी देते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9NEWS. धन्यवाद।